देकर देश भर से प्रतिक्रियां हैं आगे उपरी अदालतों में भी केस जाएगा लेकिन जब कोट ने अपना निर्ने सुनाया तो क्या रही लोगों की राय ये देखते हैं कि रिखना क्या है सीगे का शुरूर्म के जो था यह जो है यह इनके पास था के टेस कर दिया को ना सिबी ने उसमें को चैड किया ना को सिह काम किया है और जो कोन के पास था वो कोट के साहने पेश कर जया तो परिश ने माना कि चीज को चार्शी ट्रीट किया जया जया ज़े को चीज करके बजजे स्टेट साब का आर्डर माना और इसको जो है जज़ साब ने सजा दे रेगी इसमें परस्नल फेलिंगा मतरभी को नहीं है चाहे मेरे मि आर्शी की हत्या पर फैसला सुनाते हुए सी बिया अदालत ने कहा कि परस्थितियों के मताबिक इस अपरात को अंजाम देने के लिए उस घर में कोई दूसरा मौजूद नहीं था मतलब बाहर से कोई नहीं आया था और इसी बुन्यार दी फैसला सुनाया गया इसलिए आईबे सिंग साब जी मैं आपसे जाना समझना चाहूंगी कि ऐसा कब और किन हालात में अदालत करती है जो उनसे संपर्क शायद हमारा नहीं हो पा रहा है लेकिन हम रोजान जी हम आपसे जाना चाहेंगे कि जिस सरह से ये फैसला आज आया है जिस सरह से पूरी इंवेस्टिगेशन हुई है जो स्टार्टिंग में यूपी पुलिस ने इंवेस्टिगेशन की थी उनकी भी थियोरी यही थी कि तलवार दंपती नहीं आरोशी की हत्या की है लेकिन बीच में फिर CBI ने क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कर दी कि इसके इस मामले में जादा सबूत नहीं मिल पाएं इसलिए इसके इसको बंद करना ही ठीक रहेगा लेकिन आखर में जब आज फैसला सुनाया गया दोशी करार दिये गए है तो आज भी CBI ने यहीं कहा कि तलवार दंपती नहीं हत्या की है अरोशी और रहीम राज की यानि कि जो यूपी पुलिस ने स्टार्टिंग में थोड़ी दी थी तो ऐसे में जो CBI बीच में क्रोशी रिपोर्ट जालती है उसको लेकर आप क्या कहेंगे वही सबसे बड़ा एस्टॉनेशिंग खीज थी कि CBI ने कहा CBI जैसे एजनसी जिसके पास वो इंडिया की बेस्ट टेक्नॉलाजी है फॉर्सनिक्स है सब कुछ बेस्ट है फिर भी वो लोग इसमें फंबल्ड हो गए कि हमारे पास तो कोई प्रूफ ही नहीं है यह सरकम्स्टिसल एविडेंसिस है बट जो क्राइम सीन पर सब मैसप हुआ था या जो सब क्लीन अप हुआ था वो सब उनके पास बोल भी हमारे पास को एविडेंसिस नहीं है आपको रोटना चाहूंगी फोन लाइन पर आई बी सिंग जो मैरे साथ जोड़ चके हैं सिंग साब जी आपसे यह जाना चाहूंगी कि जिस तरह से स्टार्टिंग ठ्योरी जो यूपी पुलिस ने दी थी है तो ऐसे में क्लोजर रिपोर्ट जो जनवरी 2011 में दाथिल की गई थी उसकी क्या ज़रता आपको क्या लगता है उसकी पीछे की वज़ए एक कि इन्वेस्टिगेटिंग इजन्स्टी के जूटी होती है कि जो भी एविडेंस है उसको कलिक्ट करके कोट के सामें रखते क्लोजर विपोर्ट फाइन leपोर्ट या चोर्थी यह इन्वेस्टिगेटिंग आफिसर की एक अपनी अपरी ऑपिनियन हो कि हमारे एसाथ से इसमेट साथ प्रयाप नहीं है नायाले घसमच जब रखा जाता है तो मैयाले उसका अवलोकम करती है मैयाले डिसाइड करती है इंडिंटिगिेटिंग आफी सर की बेओ इस बेदे मे 27 को किनारे रख़ Państwo आखे घ्रएटे साथ के बाइलार पर सरक्صंसर इविजंस का किरे यहां तरक है वो एक वीक टाइप का इविजंस माना जाता जहांपर डारेक्ट इविजंसन नहीं है उसके अंदर कई कंडी doorway कोती है जिसमें चेहन आप सरक्णूसर सारी के सारी इतनी मजबूत होनी तरहsis यारी है रुजान जी और खुशदीब जी मैं आपसे संशेप में जाना चाहूंगी कि इस फैसले से आपको क्या लगता है क्या आज आज आरुशी को इंसाफ मिला रुजान जी पहले आपसे जाना चाहूंगी मेरे को यह फैसले साथ कि इनिशले थौट के बिकोज अफ लाक और एविदेंस इन सॉलिड प्रूफ दर कन बी चांस कि दे कें गो स्कॉट फ्री लेकिन तुड़े आपके के आप जाएंगे आप कुछदीब जी आप कुछ कहना चाहेंगे हाँ नेहा मैं यह कहना चाहूंगा जो तलवार दमपती के खिलाफ सबसे बड़ी बात गई है वो यह देखा गया कि एक घर में साथ वाले कमरे में मडर हो रहा है और वो सो रहे हैं और उन्हें पता नहीं चलता जो इन्होंने दलील दी तो इसी को अदालक में मानते हुए यह फैसला सुनाया और अभी यह लड़ाई लंबी ले ली जाएगी जैसे कि तलवार दमपती ने काया कि वो सुप्रिम कोर्ट तक इसमें जाएंगे तो अभी भी हमें इंतजार करना होगा फाइनल फैसले का यहां पर अभी भी इंतजार बरकरार है क्योंकि लड़ाई और